Hello, welcome to biochem classes. आज हम पढ़ेंगे द लिविंग वर्ल्ड का जो लास्ट टॉपिक है taxonomical AIDS के बारे में। तो taxonomical AIDS जो है, जो साइंटिस्ट होते हैं वो क्या करते हैं, बहुत सारे जितने भी जो ऑर्गेनिज्म है जिनकी स्टडी करनी है उनका पहले इंफॉर्मेशन लेते हैं, फिर उनका सैम्पलिंग करके फिर उनको लैब टेस्टिंग करके एक कलेक्शन करते हैं। और ये जो कलेक्शन होता है इसका जो यूज है वो उस ऑर्गेनिज्म के क्लासिफिकेशन में करते हैं। और ये जो प्रोसेस होता है या ये जो एक तरह से कह सकते हैं क्या है, एड्स है, वो क्या है, taxonomical aids है। तो आइए डिस्कस करते हैं। इसका जो फर्स्ट पॉइंट है आप समझ सकते हैं, these are the procedure and technique to store and preserve the information as well as the specimens. यानी जो भी स्पेसिमेंस है उसको ये एक taxonomical aids एक वन टाइप का एक टाइप का क्या है, ये मोस्टली एक प्रोसीजर है, एक टेक्निक है जिसमें क्या होता है किसी भी स्पेसिमेंस का जो है हम क्या करते हैं उसका इंफॉर्मेशन लेते हैं, ठीक, इंफॉर्मेशन स्टोर करके फिर उसको हम क्या करते हैं, प्रिजर्व करते हैं। और जो ये इंफॉर्मेशन है उसका यूज हम सेकेंड पॉइंट में देखिए, this help in the identification, naming and classification of organism. और इन इंफॉर्मेशन का जो है हम यूज किसमें करते हैं, उस ऑर्गेनिज्म के आइडेंटिफिकेशन में, नेमिंग में एंड क्लासिफिकेशन में। Taxonomic studies of various species of, next point, taxonomic studies of various specimens of animals, plants and other organisms are useful in forestry, agriculture and in general in knowing our bioresource and other diversity. तो डिफरेंट टाइप के जो taxonomical aids होते हैं उसके बारे में, the following taxonomical aids are herbarium, botanical garden, zoological park, museum and keys. एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट डिस्कस करते हैं हम Herbarium. Herbarium है क्या? देखिए Herbarium क्या होता है। Herbarium में जो प्लांट हैं उनको क्या करते हैं, पहले ड्राई करते हैं। उसके जो जिस प्लांट का हम उसका सैम्पलिंग कर लेंगे, सैम्पलिंग करने के बाद हम उसका पहले ड्राई करेंगे, उसको ड्राई करने के बाद उसको प्रेस करके और उसको प्रिजर्व कर लेंगे एक सीट पे। और ये जो प्रोसेस होता है इसी को हम बोलते हैं Herbarium. क्या बोलते हैं, Herbarium. किसी भी प्लांट के सैम्पलिंग करना, सैम्पलिंग करने के बाद उसको ड्राई करना, ड्राई करने के बाद उसको प्रेस करके फिर उसको प्रिजर्व करना। किस पे प्रिजर्व करोगे, एक सीट पे। एक सीट होता है, ए फोर साइज एक सीट होता है जो थोड़ा मोटा होता है, उस पे जो है उसको हम क्या करते हैं, प्रिजर्व कर लेते हैं। और ये जो प्रोसेस है यही क्या कहलाता है, Herbarium. तो आइए एक एक पॉइंट डिस्कस करते हैं। Herbarium is a store house Collected plant specimen that are dried, press and preserve on the sheet. जो अभी मैंने कहा सेम वही पॉइंट लिखा हुआ है यहाँ पे। क्या बताया जा रहा है, herbarium is a store house, collected plant specimen that are the dried, press and preserve on the sheet. Next point की बात करते हैं। A systematic arrangement collection of dried and mountain plant along with their label mentioning their class, order, species, habit, habitat etc. वो एक अरेंजमेंट है, कलेक्शन जब हम करते हैं उस प्लांट का तो वो लिखते हैं उसका क्लास क्या है, उसका ऑर्डर क्या है, उस स्पीसीज क्या है, उसके हैबिटेट क्या है, उसके इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंस क्या है, वो सब मेंशन होता है सीट्स पे। Next point, herbarium serve as a repository of plants of specific purpose like medicinal plant, ornamental plant etc. देखिए ये जो है इसका मेन जो यूज है वो एक तरह से जो मेडिसिनल प्लांट्स हैं, जैसे हिली एरिया या हिमालय एरिया में वो पाए जाते हैं, तो वहाँ पे हम प्रॉपर या रेगुलर जो है स्टडी तो कर नहीं सकते, इसलिए हम उसको क्या करेंगे, उसकी Herbarium तैयार करेंगे और Herbarium तैयार करके उसके करेक्टरिस्टिक, उसके हैबिटेट, उसके इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंस और डिफरेंट टाइप के जो उसके कैरेक्टर हैं उनको हम एक कलेक्ट करके फिर उसका हम स्टडी करने में या कोई भी उपयोग है जो हमारे लाइफ में उसका इजीली हम कर सकते हैं। देखिए क्या होता है, Herbarium जो होता है, जैसे मान लीजिए आप ये एक सीट है, ठीक है, ये एक सीट है और सीट पे जो है इस राइट हैंड साइड पे यहाँ पे क्लास होगा, आर्डर होगा, फिर फैमिली जो भी है ये रहेगा। फिर नीचे जो है, नीचे इसका जो है यहाँ पे इस साइड पे जो है मोस्टली आप यहाँ पे जो है इसका पूरा इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस क्या है, इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, इसका मेडिसिनल वैल्यू क्या है, इस पे सब मेंशन होता है, ठीक है। तो एक सीट पे पूरा ये प्रिजर्व करके रखा हुआ एक, एक सिस्टमेटिक डायग्राम है जिससे आप समझ सकें कि कैसे प्रिजर्व जो इसको प्रेस करके रखते हैं तो कैसा ये दिखता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Botanical garden की। Botanical garden क्या है, ये जो था Herbarium मोस्टली जो है, जो आप जो भी सैंपल ले रहे हैं वो क्या है, डेथ हो जा रहा है, क्योंकि पहले उसको प्रेस कर रहे हैं, फिर उस पहले उसको ड्राई कर रहे हैं, ड्राई करने के बाद प्रेस कर रहे हैं, तो उसमें वो डेथ हो जाते हैं। तो मोस्टली डेड एनिमल का ही या dead plant, sorry dead plant का ही क्या करते हैं, Herbarium हम तैयार करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं Botanical garden. Botanical garden में collection of the living plant, इसमें जो लिविंग प्लांट होते हैं उनका कलेक्शन होता है।
तो प्लांट ग्रो फॉर द, जो हम ग्रो कराते हैं किसके लिए, आइडेंटिफिकेशन पर्पज़ के लिए। Next point, each plant contain label indicating their scientific name, family. उनके जो लेबल होते हैं प्लांट जो हम ग्रो कराते हैं उनका एक लेबलिंग करते हैं कि इसका साइंटिफिक नेम क्या है, फैमिली क्या है, हम पूरा उस पर आर्डर क्या है, ये सब मेंशन करके रखते हैं। और बात करते हैं कि ये जो Botanical garden जो है ये डिफरेंट कंट्री में है, लेकिन मोस्टली जो हम बात करेंगे largest botanical garden in world, पूरे विश्व में जो है सबसे बड़ा जो है, सबसे लार्जेस्ट जो है वो क्या है, royal botanical garden in Kew, जो लंदन में है या ये इंग्लैंड में है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं botanical garden in India. India में जो है Botanical garden ऑफ हावड़ा सबको पता है। बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है national botanical research institute Lucknow में है, एन वी आर आई बहुत ही फेमस है, ठीक है। तो ये है Botanical garden. Botanical garden में क्या होता है, लिविंग प्लांट का कलेक्शन करते हैं। कलेक्शन करने के बाद उनका आइडेंटिफि उनका जो ग्रो कराते हैं वो आइडेंटिफिकेशन के पर्पज़ से होता है और उन पे लेबलिंग करते हैं कि ये किस फैमिली, किस क्लास, किस लोकल लोकेलिटी उसकी क्या है, सब उस पर मेंशन होता है, जिससे हमें आगे चल के क्लासिफिकेशन में या कोई मेडिसिनल वैल्यू है तो उसमें इसे हेल्प करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Zoological Park की। Zoological Park है क्या? Zoological park are the place where, first point देखिए आप, zoological park are the place where wild animal are kept in the protect under the human care. इसमें क्या होता है, मोस्टली जो जो भी हम एनिमल हैं उनको क्या करते हैं, प्रोटेक्ट प्रोटेक्शन के अंडर में रखते हैं, एनिमल को प्रोटेक्शन के अंडर में रखते हैं ह्यूमन केयर को देखते हुए, ठीक है। और इन जो एनिमल्स हैं उनका हम यूज करते हैं, उनके हैबिटेट, उनके फूड बिहेवियर और उनसे जो है जो भी हम इंफॉर्मेशन है कलेक्ट करके उस एनिमल्स के बारे में एक डिटेल्स निकालते हैं, ठीक है। मोस्टली जो होता है ये कलेक्शन का मेन पर्पस होता है उस एनिमल का फूड हैबिटेट क्या है, बिहेवियर क्या है, ये हम उसको जान सकते हैं, ठीक है। Largest zoological park in world national zoological garden of Africa है। London zoo, world oldest scientific zoo, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं zoological park in India. India में जो सबसे फेमस Zoological Park है वो है अलीपुर Zoological garden कोलकाता में जो है, एलन फॉरेस्ट जू कानपुर में है, national zoological park Delhi, Lucknow zoo, Gorakhpur zoological garden है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Museum की। Museum में क्या होता है, इसमें जो डेड ऑर्गेनिज्म होते हैं या डेड प्लांट प्लांट या एनिमल्स होते हैं उनको कलेक्ट करके और उनका हम ऑब्जर्वेशन करते हैं। कैसे? फॉर एग्जाम फॉर एग्जांपल में आपने देखा होगा बहुत सारे Museum में जो है एनिमल्स प्रिजर्व करके रखे होते हैं, ठीक। और या आप जाते होंगे अलग अलग टाइप के जो, जैसे आप किसी कल्चरल में जाएंगे तो उसके कल्चर को हम फोटो फ्रेम करके रखे रहते हैं, ठीक। तो वैसे ही कुछ ऐसे भी Museum है जहाँ पे साइंटिफिक Museum, बायोलॉजी Museum है, जिसमें जो है प्लांट और एनिमल को हम कलेक्शन करते हैं, ठीक है। Collection of a plant and animal specimens, no living object in display in the museum. Museum में जो है जो ऑब्जेक्ट होता है, जो स्पेसिमेंस होता है, वो लिविंग नहीं होता है, वो नॉन लिविंग होता है, ठीक है। Next point, for animal preservative solution. जो एनिमल के लिए प्रिजर्वेटिव सोल्यूशन होता है फॉर्मलिन होता है। फॉर्मलिन क्या करता है, फॉर्मलिन में जो भी स्पेसिमेंस रखते हैं उनकी जो बॉडी होती है वो डेड नहीं होती है, डिकेन नहीं होती है, इसलिए उसमें रखते हैं एक प्रिजर्वेटिव के रूप में फॉर्मलिन होता है। अब बात करते हैं जर्मनी में जो है वो सबसे largest science and technology museum in the world है। इंडिया की बात करते हैं, national museum in Delhi, Indian museum in Calcutta, the Prince of Wales museum Mumbai. और ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है ये एफराई का है, जो पिक्चर आपको दिख रहा है ये ये एफराई का है। एफराई मतलब फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट देहरादून में है, वहाँ का है ये। वो बहुत अच्छा Museum है, मैंने यहाँ विजिट किया है, तो ये बहुत अच्छा Museum है। आप जाएंगे तो वहाँ पे डिफरेंट टाइप के प्लांट प्लांट के स्पीसीज आपको प्रिजर्व करके देखे देखने को मिलेगा। बहुत सारे एपीकल्चर की भी बात होती है, सेरीकल्चर की भी बात होती है। यहाँ पे जाएंगे तो अलग-अलग Museum बना के रखा हुआ है, तो यहाँ पे बहुत अच्छा आपको लगेगा, क्योंकि यहाँ पे मैं विजिट किया हूँ तो इसलिए मैं बता सकता हूँ कि वहाँ का जो Museum है बहुत ही अच्छा है, आपको विजिट करना चाहिए। साइंटिफिक पर्पज़ के लिए जो है ये बहुत अच्छा है। नेक्स्ट बात करते हैं कीज़। कीज़ में क्या होता है, कीज़ में मोस्टली जो है जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके सिमिलरिटी डिसिमिलरिटी के बेस पे जो है एनिमल होते हैं उनको उनमें सिमिलरिटी क्या पाई जा रही है, डिसिमिलरिटी क्या है, उनको क्या करते हैं एक अलग से आइडेंटिफाई करते हैं कि इनकी अगर सिमिलरिटी है तो इनको एक साथ रख दिए, इनकी डिसिमिलरिटी है तो उनको एक साथ रख दिए। ऐसे करके एक तरह से की का फॉर्मेशन हो जाता है, जिससे एक एक लक्षण को देख के और उसका जो उपयोग करके यूज करके उसको जाति, वंश, कुल या कह सकते हैं स्पीसीज, जीनस, फैमिली, क्लास आर्डर और इनमें उपयोग इसका करते हैं। तो these are the use to identify the organism on the basis of similarities and dissimilarity. Type of keys, keys जो होते हैं डिफरेंट टाइप होते हैं। फर्स्ट होता है bracketed key. These are the most popular because key है ओनली वन कंट्रास्टिंग कैरेक्टर। इसमें जो होता है कैरेक्टर होगा वन होगा। फ्लोरा एंड फना की बात करते हैं। नेक्स्ट है flora and fauna, define as the habitat and distribution of plant in a particular area में जो प्लांट है उसके हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन के बेस पे जो है उसको हम बता देंगे कि फ्लोरा है कि फना है। मैनुअल, मैनुअल की बात करते हैं। These are the listing and description of the plant of particular, particular plant का जो है उसमें हम डिस्क्रिप्शन ऑफ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं catalogue. It is the best on alphabetic, alphabetic sorry alphabetic order of organism. Mostly जो है इसमें जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको अल्फ़ाबेट के बेस पे जो है उनको एक कीज के रूप में रखते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं monograph. It provide the information about the only one taxon at a time. एक टाइम पे जो है एक ही टेक्सान का इंफॉर्मेशन प्रेयर करता है, ठीक है। तो ये रहा आपका taxonomical AIDS, ठीक है। ये पूरा आपका taxonomical AIDS रहा, Herbarium रहा, botanical garden, zoological park, museum और कीज। और इसके जो डिफरेंट टाइप के जो हैं ये taxonomical aids रहे, ठीक है। अगर कोई आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो आप कमेंट कर सकते हैं और आपका ये नोट जो है में प्रोवाइड किया जाएगा, तो आप डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दिया गया है, ठीक है। तो कृपया चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.